दोस्तो WTC के फाइनल में मिली हार के बाद अब टीम इंडिया को इंग्लेंड से पांच मैचों की टेज स्रीज खेलनी है इसके लिए चार खिलाड़ी को स्टेंड बाई के रूप में टीम में शामिल किया गया है इन चारों में से एक हैं अरजन नागवास बाला जो इस वक्त टीम इंडिया के साथ इंग्लेंड में है स्रीज शुरू होने से पहले अरजन ने बॉलिवुड एक्ट्रेस दिशा पाटनी को लेकर कहा है कि वो उनकी क्रश है और उनके साथ वो टूर पर जाना चाते है दरसल अरजन से एक इंट्रिव्यू में पूछा गया कि वो कौन सी सेलेब्रिटी है जिस पर आपका क्रश है इस सवाल पर उन्होंने बॉलिवुड की ग्लेमर्स एक्ट्रेस दिशा पाटनी का नाम लिया अरजन ने कहा अभी बहुत सारे क्रश है पिछले कुस समय से दिशा पाटनी पर मेरा क्रश है इसके बाद उनसे पूछा गया कि छुट्टी के लिए वे किस जगा घूमने जाना चाते है इस पर तेज गेंदबाज अरजन ने कहा यह मेरी पहली विदेश यात्रा है और मुझे इस जगा से बहुत प्यार है इसलिए मैं केबल यहां की यात्रा करना चाहूंगा आपको बता दें कि तेज गेंदबाज अरजन नागवास वाला को भारती किर्केट टीम का अगला जहीर खान बताया जा रहा है अरजन को अवीवन्यू इश्वरन, आवेश खान और प्रिसिद्ध कृस्णा के साथ स्टेंड बाई खिलाडियों के तौर पर टीम में रखा गया है वे भारती टीम में 1975 के बार शामिल होने वाले पहले पारसी किर्केटर है इससे पहले पारसी किर्केटर फारुक इंजिनियर थे वैसे दोस्तों आपकी किर्श कौन सी सेलिब्रिटी है हमें कमेंट शेक्सन में जरू बताएं दोस्तों इसी तरह की और किर्केट नियूज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोडिफिकेशन बैल में आल स्रेक करना ना भूलें